नमस्कार किसान भाइयों, मैं विकास मौर्य, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Vk Tech Agri. किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लाउज कंपनी का एक हाइब्रिड नेनुआ जिसके बारे में इस वीडियो में बताऊंगा। तो किसान भाइयों, यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए किसान भाइयों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं और कौन सा नेनुआ है। तो किसान भाइयों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम जान लेते हैं कि नेनुआ कैसी सब्जी है। तो किसान भाइयों, नेनुआ जो है एक लता वर्गीय सब्जियों में से एक स्थान नेनुआ का भी माना जाता है। जैसे इसको कई राज्यों में अनेक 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 नामों से पुकारा जाता है, जैसे गिलकी, नेनुआ, घेवड़ा और अंग्रेजी में इसको जो है हम स्पॉन्ग गार्ड के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, नेनुआ एक ऐसी सब्जी है जिसको आप बहुत कम लागत में, अर्थात बहुत कम रुपए खर्च करके आप एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इसलिए ज़रूरी है दोस्तों, यह सब्जी आप लोग एक बार ज़रूर लगाएं। इसमें जो है किसान भाइयों, जो है पैसा लगता है, बहुत कम खर्च आता है इसको तैयार करने में, और इसकी हम मार्केट वैल्यू भी बहुत अच्छी मिलती है और हम इससे अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को नेनुआ की एक हाइब्रिड variety, क्लाउज कंपनी का नेनुआ है कि एक हाइब्रिड variety है जिसका नाम है वाइट सीड। वाइट सीड के नाम से यह variety है क्लाउज कंपनी का। यह बहुत ही अच्छी पैदावार देने वाली variety है। यह अनेक प्रकार के सभी नेनुओं में से, सभी जो स्पॉन्ग गॉर्ड होते हैं उनमें से एक इसका विशेष स्थान है क्लाउज कंपनी का। इस कंपनी का जो नेनुआ आता है वो बहुत ही काफ़ी आकर्षक दिखता है। इसके फल जो होते हैं वह हल्के हरे रंग के होते हैं और इसके फलों के आकार के बारे में हम बात करते हैं तो इसके फलों का आकार बेलनाकार लंबा होता है। यदि हम बात करें कि इसकी औसत वज़न कितनी होती है तो किसान भाइयों, इसकी औसत वज़न जो है वो 160 से लेके 240 ग्राम तक का एक फल का वज़न होता है। हम देखते हैं किसान भाइयों इसके फलों की लंबाई, तो बात करते हैं इसके फलों की लंबाई की, तो इसके फलों की जो लंबाई होती है वो 20 से लेके 30 सेंटीमीटर तक की होती है। और किसान भाइयों, यदि इसमें अच्छी खाद प्रबंधन है तो इसकी लंबाई बढ़ भी जाती है। और यदि हम बात करते हैं इसकी पहली तुड़ाई, तो किसान भाइयों यदि हम इसकी पहली तुड़ाई देखें तो इसकी पहली तुड़ाई जो है हम बीज बोने के 45 से 55 दिन के बाद इसकी हम फर्स्ट हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। इसमें पहली इसकी पहली तुड़ाई कर सकते हैं।
किसान भाइयों, सबसे इसकी, इस variety की खास बात यह है कि इसके फल लंबा व मोटा हो जाने के बावजूद भी इसके फलों में रेशा नहीं बनते हैं। इसके फलों में रेशा नहीं पड़ता, बल्कि इसके फल जो होते हैं वो काफ़ी नरम होते हैं। और जब नरम होते हैं, इसके जो फलों की यदि सब्ज़ी बनाई जाती है तो काफ़ी खूब अच्छी तरह से गल जाती है और खाने में स्वादिष्ट होती है। बात करते हैं कि इसकी फसल अवधि की, ये कितने दिन की variety है। तो किसान भाइयों, यह जो क्लाउज कंपनी का नेनुआ की जो variety है वह 120 से 130 दिन की variety है। अब हम देखते हैं इसके बीज दर कि इसके एक एकड़ खेत में कितने ग्राम बीज की आवश्यकता होती है। तो किसान भाइयों, इसके एक एकड़ खेत में बीज 300 से लेके 600 ग्राम तक का बीज इसमें ज़रूरी होता है। एक एकड़ खेत बोने के लिए 300 से ग्राम, 300 से लेके 600 ग्राम तक का ज़रूरी होता है बीज। अब हम देखते हैं किसान भाई इसको हम किस किस मौसम में लगा सकते हैं। तो किसान भाइयों, इसको हम बरसात और गर्मी दोनों प्रकार के मौसमों में लगा सकते हैं। यदि हमको बरसात के मौसम में लगाना है तो हमको मई, जून, जुलाई इन तीनों महीने में इसकी हम बुआई कर सकते हैं। यदि हम गर्मी के मौसम के लिए लगा रहे हैं तो इसकी बुआई जो है हम दिसंबर, जनवरी और फरवरी इन तीनों महीने में कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि हम बरसात में इसकी बुआई करना चाहते हैं बरसात के लिए, तो इसको हम झामरे पर लगाते हैं। यदि हम गर्मी के मौसम के लिए लगाते हैं, एक बुआई करना चाहते हैं, तो इसको हम ज़मीन पर खेत में लगाते हैं। इसमें झामरा बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है गर्मी के मौसम। और बरसात के मौसम में झामरा पर इसको फल लगते हैं, क्योंकि बरसात में जब खेत में पानी भर जाता है तो इसके फल जो होते हैं सड़ने लगते हैं। इसलिए बरसात के लिए इसको हम झामरे पर लगाते हैं, झामरा बनाते हैं। तो किसान भाइयों, यह रहा आपका क्लाउज कंपनी का एक हाइब्रिड नेनुआ, जिसका नाम है वाइट सीड के नाम से यह नेनुआ आता है। यह variety बहुत ही अच्छी प्रजाति है। यह बहुत ही ज़्यादा पैदावार देने वाली किस्म है। खाने में उत्तम स्वादिष्ट होती है और इससे यह सब्जी नेनुआ जो एक सब्जी है वह काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इससे जो मनुष्य होता है वो एक स्वस्थ होता है। यह सर हरी सब्जियों में से एक है। तो यह रहा किसान भाइयों क्लाउज कंपनी का नेनुआ के बारे में। यदि आप यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और हाँ किसान भाइयों, यदि आप किसी भी बीज संबंधित जानकारी या दवा संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए WhatsApp group link को ज्वाइन अवश्य करें। इसमें बहुत से किसान, अच्छे अच्छे किसान इस ग्रुप में जुड़े हुए हैं जो आपको प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और इसमें हम भी हैं। यदि किसान नहीं सॉल्व करते हैं तो हम खुद आप लोगों को की प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।